इंड्यो प्रीमिय लीग के 17 एडिशन में बुद्धवार को दिली कैप्टर्स और गुजराट टाइटन्स के पीच मैच खेला जाएगा और चार रन से मैच को गवा दिया इस मैच में दिली कैप्टर्स की टीम टॉस हारने के बाद पहले बैटिंग करने उतरी लेकिन उनकी शुरुआत ताफिक खराब रही और किवल 44 रन के स्कोर पर ही टीम विकेट हो दिये लेकिन इसके बाद कैप्टर्स रिशाप पंथ और अक्षर पटेल ने मैच का रुख पूरी तरीके से मोड दिया दोनों लेट हंडर्स ने जब अध्दस्त बैटिंग करते हुए चोथे विकेट के लिए 113 रनों की तुफानी सांजेदारी कर टीम के स्कोर को 200 के पार पहुचाने में खास रोल अदा किया अच्छर पटेल ने 43 बॉल में 6-6 और कैप्टन रिशाप पंथ ने 43 बॉल में 5-4 और 8 चकों से 88 रन की नौट आउट पारी खेली तो साथ ही ट्रस्टन ने 7 बॉल में 26 रन बनाए गुजवाट टाइटन्स की टीम 225 रन के टार्गेट को अचीव करने उत्री लेकिन उनकी स्टार्ट काफी खराब रही जहां कैप्टन शुगमन गिल 6 रन ही बना सके इसके बाद रिदिमान साहा और साइस सुदर्शन ने केमें में खलबली मचाते हुए तेज बॉल में पचपच रन बना डाले मिलर के आउट होने के बाद राशित खान और साही कि शोड ने आखरी गेन तक मैश खीचा लेकिन दिली कैप्टल्स ने रूमान चक जंग को चार रन से जीत लिया इस सांस रोग दने वाले मैश को ल प्रेट रने के लिए बने रही हमारे चैनल के साथ